देवदत्त अपनी धोती के अंदर बांधकर कागज़ लेकर मुंशी की दुकान पर पहुँचता है।
बेटे की पढ़ाई के लिए पैसे दे दो मालिक। देवदत्त, ये पिछले छह महीने में तुम तीसरी बार आए हो। बीवी के जेवर से लेकर अपनी टूटी साइकिल तक बेच चुके हो। अब बचा ही क्या है तुम्हारे पास? मालिक, मेरी मदद कर दो, मैं हाथ जोड़ता हूँ। चाहो तो तुम मुझसे बाकी सारी ज़िंदगी अपनी दुकान पर ही मेहनत मजूरी करा लेना। अरे देवदत्त, मुझे ना बोलने पर क्यों मजबूर कर रहे हो भाई? ये मुंशी की दुकान है, पंसारी की दुकान नहीं, जो तुम बोल दिए और काम हो गया। तुमको पैसे दूँगा तो बदले में कुछ लूँगा भी ना। हम्म।
देवदत्त धोती से कागज़ निकालता है और मुंशी को दे देता है।
ये मेरे मकान के कागज़ है, अब यही बचा है मेरे पास। इसे रखकर मुझे कुछ पैसे दे दो मालिक, बेटे को भेजने हैं, वरना उसकी पढ़ाई पूरी नहीं होगी। ध्यान रखना देवदत्त, इसके बाद तुम्हारे पास कुछ भी नहीं बचेगा। अगर पैसे नहीं लौटाए तो ये घर भी तुमसे छीन जाएगा। मालिक, मेरा तो सारी पूंजी मेरा बेटा ही है। एक बार वो पढ़ ले तो मेरा सब खोया हुआ मुझे फिर से मिल जाएगा।
और मुंशी कागज़ गिरवी रखकर देवदत्त को दो लाख रुपए देता है और देवदत्त खुश होकर वही पैसे लेकर चला जाता है। मुंशी के पास बैठा आदमी देवदत्त की हरकतें ध्यान से देख रहा था।
अरे मुंशी भैया, क्या है ये आदमी? जब भी आता है तो कुछ ना कुछ गिरवी ही रखकर जाता है। कभी कुछ छुड़ाएगा भी कि नहीं? मुझे तो लगता नहीं है। अपने बेटे को पढ़ाने विदेश भेजा था, बेटा तो वापस आ नहीं रहा, मगर वहाँ से पैसे मंगा मंगा कर अपने बाप को गरीब ज़रूर कर दिया है।
देवदत्त घर पहुँचता है और अपनी बीवी को रखने के लिए पैसे देता है।
इसे संभाल कर रख दो विमला, कल ही जाकर कंप्यूटर से आदि को ये सारा पैसा डलवा दूँगा।
हाँ ठीक है, पर ए जी, वो चावल लाने के लिए कहा था, लाए? देवदत्त ये सुनकर अपनी जेब टटोलता है, जिसमें बस एक दस का नोट था।
चावल खा खा कर फुलावट ज़्यादा आ गई है विमला। एक काम कर, आज तू केवल दाल का पानी ही बनाओ। आज एकदम अमीरों की तरह दाल का पानी पीते हैं।
क्या अमीर दाल का पानी पीते हैं?
और क्या, बेचारे बहुत सादा खाना खाते हैं। तुम्हें पता है, वो मन भर के मिठाई, चाट, पपड़ी, समोसा वगैरह नहीं खा सकते हैं।
देवदत्त और विमला अभाव के जीवन को भी खुशी से जीकर दाल का पानी पीकर ही अपनी भूख मिटाते हैं और आसमान के नीचे ही चटाई बिछाकर सो जाते हैं। उधर आदि तो अपनी पढ़ाई करने के बहाने खूब मौज काट रहा था।
बाप से पैसे मंगाता तो अमीरी से जीता।
यार आदि, तेरी तो मौज है। तो तेरे डैड से जितना पैसा मंगाता है, वो तुरंत भेज देते हैं, है ना? और क्या, मेरे डैड हैं ही इतने अमीर। तुमको नहीं पता, ये टाटा, बिरला, महिंद्रा जैसे लोग तो हमारे यहाँ नाश्ते के लिए आते हैं, नाश्ते के लिए।
वाओ आदि, हाउ इम्प्रेसिव, तुम तो बहुत ही रिच हो।
और क्या, अभी मैंने कहा ना कि मेरा बर्थडे ऑस्ट्रेलिया के सबसे महँगे रेस्टोरेंट में सेलिब्रेट होगा तो होगा बस।
दिया और उसके बाकी दोस्त ये सुनकर ललचाए से लार टपकाने लग जाते हैं।
हाँ, ये बाबा ने अभी तक पैसे क्यों नहीं भेजे हैं? लगता है उनको यहाँ मेरी नाक कटवाने में ही मज़ा आ रहा है।
और आदि उसके घर फोन लगाता है। विमला फोन उठाती है।
माँ।
आदि बेटा, तूने कितने दिन बाद फोन किया है। तेरी पढ़ाई कैसी चल रही है आदि? ए जी देखो तो हमारे आदि का फोन आया है। देवदत्त ये सुनकर अपनी कच्ची नींद तोड़कर झट से फोन के पास आ जाता है। बेटा तू ठीक तो है ना? वहाँ ज्यादा सर्दी तो नहीं है? वो मेरी बनाई मोटी ऊन वाली स्वेटर ही पहनना अगर सर्दी लगे तो। और खाना समय पर तो खाता है या नहीं?
ओहो माँ, इन सब बकवास चीज़ों के लिए किसके पास समय है? तुम बाबा को फ़ोन दो ना।
ये सुनकर विमला का मुंह उतर जाता है और वो मायूस होकर फोन देवदत्त की ओर करती है। मुझसे कहाँ ही बात करता है ये, लो जी।
<laughs> हाँ हाँ, बाबा का जो बेटा है मुझसे ही बात करेगा। हेलो आदि, बेटा कैसा है तू?
देवदत्त बहुत खुश होकर अपने बेटे को बोल रहा था कि तभी।
अरे आप में शर्म है या नहीं, जो अभी तक मेरे पैसे नहीं भेजे? पराए देश में अपने बेटे को भिखारी बनाना चाहते हो क्या? पता भी है यहाँ टाटा, बिरला, अंबानी जैसे लोगों के बच्चे पढ़ते हैं, सबकी फ़ीस समय पर जमा हो जाती है। एक मैं ही हूँ जिसका बाप उसे पैसे भेजने में कंजूसी करता है। कब भेजोगे मेरे पैसे को? अब गूँगे हो गए क्या? जवाब दो ना। बेटा पैसे कंप्यूटर में डलवा दिए हैं, तू दूर बहुत है ना, तो शायद पहुँचने में समय लग रहा होगा। तू इंतज़ार कर, शायद दो दिन में आ जाए। ओहो, कितनी बार समझाया है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कहते हैं उसे, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, और वो दो मिनट में होता है। दूर पास देश से फ़र्क नहीं पड़ता। जाकर अभी देखिए, वरना फिर भूल जाना कि मैं कभी वापस भी आऊँगा। नहीं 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 बेटा, मैं अभी देखता हूँ। और तू बता कैसा है तू?
मगर आदि आगे कुछ बोलने की बजाय फोन पटक देता है और देवदत्त सहम जाता है। वह चप्पल पहनकर धूप में ही जाने लगता है।
उधर तुरंत आदि के पास दो लाख आने का मैसेज आता है और आदि अपने पिता को बिना बताए ही मज़े करने चला जाता है। उस दिन देवदत्त भरी धूप में लाइन में खड़ा रहा था। अगले दिन आदि का बर्थडे था। विमला ने हलवे का केक बनाकर उसे 12 बजे फ़ोन किया, लेकिन उसका फ़ोन तो बिज़ी आ रहा था। बेचारे माँ बाप फ़ोन के पास बैठे बैठे उसकी कॉल बैक का इंतज़ार करने लगे और रात के दो बज गए।
सोजा भाग्यवान, होशियार लड़का है, ज़रूर रात में पढ़ाई कर रहा होगा। हम भी उसे तंग ही कर रहे हैं।
आदि की उधर गजब पार्टी चल रही थी कि तभी आदि का फ़ोन एक बार और बजता है, लेकिन इस बार फ़ोन दिया उठाती है। Hello, who's there? Hello, अरे कोई बोलेगा? Hello, I am Aadi, father mother, happy birthday. What? How funny. Aadi, तुम्हारे लिए कोई कॉल है, कोई बहुत अजीब बोल रहा है, कोई औरत बोल रही है और कह रही है कि वो तुम्हारी फादर है। और हाँ, एक मैसेज भी है आदि के लिए गाइस, हैप्पी बर्थडे का। <laughs> आदि फ़ोन पर बात करने की बजाय तुरंत उसे काट देता है और बेचारी विमला तो उधर आदि के दोस्त उसका मज़ाक बनाते हैं।
अरे guys, they are my servants. मैं बहुत हम्बल नेचर का हूँ ना, तो बस नौकर को भी माँ जितनी रिस्पेक्ट देता हूँ।
आदि अपने बाप की मेहनत के दो लाख रुपए की खूब अय्याशी करता है। सब दोस्तों के बीच अपने अमीर होने का माहौल बनाते बनाते उसकी पढ़ाई पूरी हो जाती है और उसकी नौकरी ऑस्ट्रेलिया की जगह इंडिया में ही लगती है और आदि इंडिया आ जाता है, लेकिन अपने माँ बाप को बताता नहीं है। कंपनी की ओर से उसे बड़ा बंगला मिलता है, लेकिन उसके साथ अच्छा ये भी होता है कि दिया की नौकरी भी सेम कंपनी में लगती है और देखते देखते दिया और आदि के बीच प्यार हो जाता है और दोनों शादी करके उस घर में रहने लग जाते हैं। तुम्हारे मॉम डैड कहाँ हैं आदि?
वो वो तो फॉरेन ट्रिप पर गए हैं दिया, अब यहाँ बस हम दोनों रहेंगे।
उधर देवदत्त और विमला की आँखें बेटे की राह में बुरी तरह थक चुकी थीं। मिलना तो दूर, आदि उनको एक कॉल तक भी नहीं करता था। देवदत्त अब जब अपना सब कुछ गिरवी रख चुका था तो मजदूरी करके मुंशी को अपना ब्याज चुकाता रहता था। एक दिन बहुत बड़ा बक्सा देवदत्त को एक बड़े ऑफ़िस में चढ़ाना था। उसका बूढ़ा शरीर ज़्यादा वज़न झेल नहीं पाता और वह जैसे ही ऑफ़िस में एंटर करता है, उससे बक्सा नीचे गिर जाता है। ये देख ऑफ़िस के सब लोग देवदत्त को घेर लेते हैं और उसे सुनाने लग जाते हैं।
मुझे माफ़ कर दो साहब, मेरे हाथ पाँव कांपने से गिर गया था, माफ़ कर दो।
तभी चेंबर से ऑफ़िस का मैनेजर निकल कर आता है और भीड़ को साइड करता है।
ये सब क्या शोर हो रहा है यहाँ पर?
मैनेजर और कोई नहीं, आदि ही था। वो ज़मीन पर गिरे हुए अपने बाबा देवदत्त को देखता है और देवदत्त की नज़र आदि पर पड़ती है।
आदि?
जैसे ही देवदत्त जैसे मजदूर के मुँह से मैनेजर आदि का नाम निकलता है, सब के सब आश्चर्य से आदि की ओर देखते हैं। ये देख आदि को शर्मिंदगी सी महसूस होने लगती है।
ये सब क्या तमाशा चल रहा है यहाँ? ये ज़मीन पर कौन है? इन्हें यहाँ से जाने को कह दो। सर, ये ऑफ़िस का सामान तोड़ दिया इसने। इसे तो मार कर भी पैसा वसूलना पड़े ना तो वसूलेंगे। हे, इनको कोई हाथ भी नहीं लगाएगा। ये मेरे बाबा।
आदि पूरी बात बोलने से पहले ही रुक जाता है।
ये तेरी बाप की उम्र के हैं। इन्हें यहाँ से जाने को कह दो और जो भी पैसा बने दे दो।
उधर देवदत्त की आँखों में आँसू आ गए थे। वह समझ गया था कि आदि इन लोगों के सामने उसे बाप तक मानने से झिझक रहा है। देवदत्त उठकर तौलिए से पसीना और अपने आँसू पोंछकर आदि के सामने हाथ जोड़ता है।
बहुत बहुत धन्यवाद मालिक। इस गलती के लिए माफ़ी मालिक, माफ़ी।
और वह वहाँ से लड़खड़ाता जा रहा था, अपनी खाली बाहें लिए जो अपने बेटे को बरसों बाद गले लगाने को तड़प रही थी। आदि भी अपना मुँह फेर लेता है। एक गरीब बाप अपने बेटे को तो अमीर कर चुका था, लेकिन क्या वो बेटा कभी समझेगा इस बाप की कदर? जानने के लिए देखिए Garib Baap Vs Amir Beta, केवल kaka tv पर। Please keep watching and do like, share and subscribe. Devdutt building के बाहर निकल रहा था और साथ में उसके आँसू भी। तभी ऑफ़िस के कुछ लड़के उसे लात मारकर सड़क पर फेंकते हैं। आदि ऑफ़िस के कांच से सब देख रहा था, मगर वह खुद को बेबस मान रहा था।
आप यहाँ आए ही क्यों बाबा? अब आए हो तो इस चीज़ के जिम्मेदार भी आप खुद ही हो।
आदि अपने काम में बिज़ी हो जाता है और देवदत्त रुआसा होकर अपने घर लौटता है। अरे, आज काम से जल्दी आ गए? अच्छा हुआ, मैं आपके लिए सत्तू बनाकर रखी हूँ। इसे पी लीजिए ताकि शाम तक पेट भरा रहे। देवदत्त विमला से कुछ नहीं कहता है। ए जी, बहुत दिन से मन में एक बात खटक रही है। आ, आजकल हमारे आदि की कोई कॉल नहीं आती है, ना ही बेचारा पैसा मांग रहा है। आ, हमारा आदि ठीक तो होगा ना?
हाँ वो एकदम ठीक है। मैंने पूरा देखा तो मुझे तो ठीक ही लगा।
क्या आप मिले मेरे आदि से? कहाँ?
वो यहाँ आया हुआ है।
बहुत बड़ा आदमी हो गया है हमारा आदि, इतना बड़ा कि अपने ऑफ़िस से इस बाप तक को बाहर निकलवा दिया।
कैसी बातें कर रहे हो जी? आदि ऐसा क्यों करेगा? अरे अपना हुलिया तो देखो, वो जरूर आपको पहचाना नहीं होगा। अभी मैं जाऊंगी तो झट से आकर मुझसे लिपट जाएगा और कहेगा, माँ मेरे लिए हलवा बनाना।
तुम सही कह रही हो, उसने पहचाना ही नहीं होगा। अब ये बच्चे हम माँ बाप जैसे तो होते नहीं, जो हज़ारों की भीड़ में अपनी औलाद की उंगली नहीं छोड़ते और रोने की आवाज़ से पहचान लेते हैं। कितनी चीख में से अपनी औलाद की चीख कौन सी है?
विमला देवदत्त अपने बेटे के भारत आने की खुशी में आज खूब खुश होते हैं। विमला साड़ी के पल्लू से पचास का नोट निकालती है और देवदत्त को देती है। जाओ मिठाई लाकर सब में बांट दो, आज खुशी का मौका है। और हाँ, बूंदी ही लाना, ज्यादा आएगी। देवदत्त खुश होकर बूंदी लाकर मुंशी के पास जाता है और उसका मुंह मीठा कराता है।
मुंशी जी, बेटा मेरा विदेश से वापस आ गया है, अब सब मुश्किल का हल हो जाएगा। बस एक दिक्कत है, क्या आप हमारी मदद करोगे? बोलो देवदत्त, हम तने कम पढ़े लिखे हैं, तुम अगर उसके ऑफ़िस में फ़ोन करके पता कर दो कि वो कहाँ रहता है, तो मैं और विमला दोनों उसके कमरे पर पहुंचकर इसको धप्पा करेंगे। वो बचपन में उसको बिन बताए जब हम पकड़ने जाते थे तो वो बहुत हंसता था।
मुंशी को देवदत्त की बातों पर तरस आ जाता है और वो फोन करके आदि का पता निकाल लेता है। देवदत्त पता लेकर खुश होकर विमला के पास जाता है।
बेचारा देवदत्त ये सोचता है कि इसका बेटा विदेश से वापस आया है, मगर विदेश जाने वाले बेटे वापस आते ही कहाँ हैं। वो अपने संस्कार, दिल, मन, भावना सब वहीं छोड़कर आते हैं। आदि का भी बस शरीर आया है। भगवान बेचारे माँ बाप को सहने की शक्ति देना।
अगले दिन विमला अपनी नई साड़ी पहनकर और देवदत्त भी नई धोती कुर्ता पहनकर तैयार होकर निकल पड़ते हैं और एक किलो केले लेकर चल पड़ते हैं आदि के घर। और घर के दरवाजे के बाहर जाकर देखते हैं तो वह कोई छोटा कमरा नहीं बल्कि इतना बड़ा बंगला था, जिसे देखकर देवदत्त विमला की आंखें फटी रह जाती हैं। ए जी, इतना बड़ा घर है हमारे आदि के पास। इतना बड़ा घर तो मैंने सपने में भी नहीं देखा था। ये आने का समय है तुम्हारा, मैं कब से इंतजार कर रही हूँ। विमला देवदत्त एक दूसरे का मुंह देखते हैं।
वो आदि आदि बाबा काम पर गए हैं। तुम तुम लोग आओ अंदर जल्दी। शायद आदि के घर की देखभाल करती होगी। बड़े बंगलों में घर देखने के लिए भी नौकर रखते हैं। दोनों अंदर आते हैं। सच में आदि का घर दोनों के लिए महल से कम नहीं था। बैठो। देवदत्त और विमला सोफों पर बैठ जाते हैं। उनको ऐसा करते देख दिया दोनों को घूर कर देखती है। बदतमीज, तुम तुम्हारी ये हिम्मत, मेरे घर के सोफों पर बैठोगे। स्टैंड अप, I said खड़े हो और जमीन पर बैठो। दोनों डरकर खड़े हो जाते हैं और जमीन पर बैठ जाते हैं। देवदत्त कुछ बोलता कि तभी विमला उसका हाथ पकड़कर उसे रोक देती है।
ये क्या हो गया ब, ब, बेटी?
मैं तुम्हारी बेटी नहीं हूँ, या तो मैडम बोलो या मालकिन। एक तो सुबह से लॉन्ड्री का वेट करके आदि ऑफिस चला गया, ऊपर से तुम दोनों मियाँ बीवी लेट आए हो। अब यहीं बैठे रहो, मैं लाती हूँ कपड़े। दिया कपड़ों का गट्ठर लाकर उनको देती है और दोनों एक दूसरे का मुंह देखने लग जाते हैं। दिया दोनों को स्त्री वाला समझ रही थी कि तभी आदि काम से घर में एंटर करता है और अंदर का नजारा देखकर चौंक उठता है।
दिया, ये सब क्या है और आप दोनों को मेरा पता किसने दिया?
विमला की आंखें अपने बेटे को देखने को तो तरस ही रही थी। वह उठकर आदि के पास जाती है। मेरा बेटा, मेरा बच्चा, कितना याद किया तुझे मैंने। आदि विमला का हाथ पकड़कर उसे साइड करता है।
दिया बेबी, ये कोई लॉन्ड्री वाले नहीं है, ये मेरे पेरेंट्स हैं।
ये सुनकर दिया हड़बड़ाकर गठरी हटाती है। ओह सॉरी, इनको देखकर लगा नहीं कि ये तुम्हारे पेरेंट्स हैं। इ, इनका हुलिया थोड़ा ऐसा ही था ना, चीप क्लास सा। एनीवेज, तुमने बताया नहीं कि तुम्हारे मॉम डैड आ रहे हैं। कब आए आप लोग फॉरेन ट्रिप से?
ट्रिप? कौन सी ट्रिप? फौरन तो बेटा गया था हमारा ऑस्ट्रेलिया में। कभी मौका मिले तो बिटिया तुम भी जाना, सुना है बहुत ही सुंदर जगह है।
हाँ, और कुछ जानकारी लेनी हो तो हमार बिटवा से पूछ लेना, आखिर इस घर की केयर टेकर है तो आदि तेरी पूरी मदद करेगा। Caretaker? What rubbish, what they are talking about Aadi? आखिर ये किस एंगल से तुम्हारे मॉम डैड हैं हनी?
हनी, मैं तुमको सब बताऊंगा, पहले मैं इनसे निपट लूं। पहले तो आप लोग जमीन पर नहीं सोफे पर बैठिए।
आदि, देवदत्त और विमला सोफे पर बैठते हैं।
पहली बात तो ये कि दिया को ऑस्ट्रेलिया देखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि उसका जन्म ऑस्ट्रेलिया में ही हुआ था। बस माँ बाप यहाँ के थे तो वो hindi बोलना जानती है, और ये इस बंगले की केयर टेकर नहीं, यहाँ की मालकिन है।
मालकिन यानी तू इसके नीचे नौकर है बेटा?
ओ माँ, मैं नौकर नहीं हूँ, दिया मेरी बीवी है, हम दोनों ने शादी कर ली है।
ये सुनकर तो देवदत्त और विमला के पांव तले से जमीन ही खिसक जाती है। <laughs> ए जी, शादी कर ली और अपने माँ बाप तक को नहीं बुलाया। ये क्या किया तूने आदि?
अब माँ ड्रामा मत करो, वहाँ विदेश में ये सब नॉर्मल बात है। अब थोड़ा आगे बढ़ो। और वैसे भी मैंने दिया को बताया है कि मैं बहुत अमीर फैमिली से हूँ, तो यहाँ कोई तमाशा करके मेरी बसी बसाई जिंदगी मत खराब करना। इतना तो कर ही सकते हो मेरे लिए। तो बस अपना मुंह बंद रखो और बदले में मैं आप दोनों को यहाँ रहने की जगह दे दूंगा। आराम से रहना।
देवदत्त और विमला कुछ नहीं बोलते और बेटे के पास रहने के लालच में सारे अपमान का घूंट भी पी जाते हैं। उधर आदि दिया को ले जाकर सारी बात बताता है।
मैं कोई अमीर घर से नहीं हूँ, वहां तक भी अपनी ही मेहनत से पहुंचा था, लेकिन तुम सबको अपना दोस्त बनाने के लिए मुझे वो सब करना पड़ा।
ओह आदि, तुमने कितना कुछ सहा है। कोई बात नहीं, तुम अमीर नहीं तो क्या, फिर भी I love you, I love you so much honey.
लेकिन एक बात और है, मेरे माँ बाप थोड़े अजीब और चिंदी टाइप हरकतें करते हैं। उनके यहाँ रहने से तुमको वो सब भी सहना पड़ेगा।
इट्स ओके हनी, मैं तुम्हारे लिए सब बर्दाश्त कर जाऊंगी। आफ्टर ऑल मैं तुमसे प्यार करती हूँ, तुम्हारी दौलत से नहीं ना। रात का समय था। ए जी, देखा आपने, बेटा हमारा कितना बड़ा हो गया। एसी, पंखा सब है इस घर में।
शायद इसीलिए ही वो हमारे उस घर में नहीं आया होगा। हमारे पास ये सब नहीं है ना।
ए जी, तुम ना बस उल्टी बातों पर ही ध्यान दो। ये भी तो देखो, वो हमें अपने साथ में भी तो रख रहा है।
सच कह रही हो, देखो तो औलाद इतनी बड़ी कब हो जाती है जो साथ रखने को जगह देती है। मुझे तो इतना याद है, जब हमारे घर में सोने को जगह नहीं थी तो हम कभी उसे जगह देने के लिए परेशान नहीं हुए थे। कभी उसे बिस्तर देकर जमीन पर खुद सो गए तो कभी अपने पेट पर सुलाया।
तुम भी फालतू बात मत करो और और बस अच्छा अच्छा सोचो।
एक सवाल पूछूं तो सही जवाब दोगी विमला?
हाँ जी, पूछिए ना जी।
विमला, मैं कैसा बाप हूँ?
ये कैसा सवाल है जो आप पूछ रहे हैं? अच्छे ही बाप हैं, इसमें पूछना कैसा?
नहीं, कुछ नहीं, ऐसे ही।
और देवदत्त बरसों बाद आज जाकर गहरी नींद में सोया था। इतनी गहरी नींद कि शायद फिर कभी उठे भी ना। अगली सुबह होती है। विमला से भी पहले उठने वाला देवदत्त आज देर तक सो रहा था। ये देख विमला का मन बैठ सा जाता है।
तो क्या उसके अमीर बेटे को अपने इस गरीब बाप के आज तक के त्याग के बारे में पता चल जाएगा, या फिर कहानी में अभी बहुत मसाला बाकी है? जानने के लिए देखते रहिए Garib Baap Vs Amir Beta. कहानी केवल kaka tv पर। Keep watching, please do like, share and subscribe. अगली सुबह देवदत्त सोकर नहीं उठता है तो विमला को तो फिक्र ही हो जाती है। वह देवदत्त को खूब पुकारती है, मगर वह जब नहीं उठता तब विमला को डर लगने लग जाता है। हे राम, कहीं कोई अनहोनी तो नहीं हो गई है? मु- मुझे अभी बच्चों को बताना होगा। विमला बदहवास हालत में कमरे से बाहर निकलती है तो देखती है हॉल में शराब की बोतलें पड़ी थीं। वह भागते हुए जमीन पर पड़ी बोतलों से जा टकराती है और उसका पैर इतना भयंकर फिसलता है कि वहीं हॉल की जमीन पर नशे में चूर पड़े लड़का लड़की पर जाकर वह पड़ जाती है।
है? कौन है? कौन है बे? बुढ़िया तू? अबे तू कौन है और ऐसे सोते हुए लोगों पर कूद क्यों रही है?
आदि, आदि, मेरा आदि कहाँ है? लड़का आदि के कमरे की ओर इशारा करता है। विमला जाकर उसका दरवाजा पीटने लग जाती है, मगर काफी देर तक आदि दरवाजा नहीं खोलता। आदि, आदि, आदि मेरे बेटे, दरवाजा खोल बेटे, वरना वरना तेरे बाबा बच नहीं पाएंगे। आदि, आदि। आदि भी नशे में था और वह झूमता हुआ दरवाजा खोलता है और देखता है कि विमला तो बाल वाल बिखेर कर बस रोए ही जा रही है।
अरे सुबह सुबह क्यों रो रही हो? कोई मर गया है क्या जो चीख रही हो?
आ, आ, आदि, आदि तेरे बाबा। आदि के चेहरे पर अपनी माँ का बेचैन चेहरा देखकर भी कोई खास फर्क नहीं पड़ता था। तभी देवदत्त कमरे से बाहर निकलकर आता है।
अरे विमला, अरे गद्दा तो बहुत अच्छा है आदि का। जमीन पर सोने से कमर को अकड़ने की इतनी आदत लग गई थी ना कि अब गद्दे पर सोया तो ऐसी नींद आई कि जैसे जिंदगी में आखिरी बार सोया हूँ।
ये देखते ही विमला तो रोते हुए खुशी से देवदत्त के सीने से जाकर लगती है, उसके हाथ को चूमने लगती है। आप ठीक हैं जी? मेरी तो जान हालक में अटक गई थी कि अगर आपको कुछ हो गया तो मेरी बची हुई जिंदगी का क्या होगा, क्या होगा।
दोनों का ऐसा प्यार देख वहां खड़े आदि के कलीग्स, दोस्त वगैरह सीटियां तालियां बजाने लगते हैं। ओह गॉड, जब से तुम दोनों आए हो घर का पीस ही खराब हो गया है। जरूर पीस की मोटर जल गई होगी बिटिया, तू आदि के बाबा को दिखा दे।
आदि, तेरे पास ऐसा बाबा है, तू बहुत लकी है। सचमुच आदि, मैकेनिक जैसा काम करके तुझे इस काबिल बना दिया। वाह, सलाम तेरे डैड को।
पर आदि पर इन बातों से ज्यादा तो इस बात का असर था कि उसके बाकी दोस्त तो देवदत्त की फटीचर हालत देख हंस रहे थे।
पार्टी is over, सब जाओ यहाँ से, और मेहरबानी करके आप दोनों भी अपने कमरे में जाओ। दोनों को तो अभी तक ये भी नहीं आया कि कब, कहां और कैसे मुंह खोलना चाहिए। बहुत मान बढ़ा आप दोनों ने आज मेरा।
देवदत्त विमला अपने बेटे का ऐसा रवैया देख मायूस हो जाते हैं और चुपचाप अपने कमरे में चले जाते। दोपहर का समय था। दिया घबराते हुए विमला का दरवाजा पीटती है। खोलो दरवाजा खोलो, मोम डैड प्लीज दरवाजा खोलो। दरवाजा खुलता है और दोनों पति पत्नी सामने खड़े थे। अ- अरे बहू, तू इतना घबरा क्यों रही है? सब ठीक तो है ना? वो वो आदि, मेरा आदि उठ नहीं रहा, ना ही कोई एम्बुलेंस आ रही है। उसे बचा लो, <laughs> उसे बचा लो, बचा लो उसे। <laughs> देवदत्त बिना समय बर्बाद किए आदि के कमरे की ओर भागता है और अपने बूढ़े शरीर पर ही आदि को उठाकर पैदल ही अस्पताल की ओर भागता है। अरे डैड, कार में चलते हैं। फिक्र मत कर बिटिया, इसके बाबा कंधे पर बहुत भारी बोरियां उठाए हुए हैं। ये गरीब बाप के कंधे हैं, झुकेंगे नहीं। देवदत्त अस्पताल में जाकर आदि को भर्ती कराता है और हालत गंभीर होने के कारण आदि का ऑपरेशन शुरू किया जाता है। विमला दिया तो पास की बेंच पर बैठे थे, मगर देवदत्त आदि के वार्ड के बाहर ही खड़ा रहा। दिया को ये सब देखकर बहुत अचंभा होता है। तभी डॉक्टर दिया के पास आता है और देवदत्त भी जाता है। कुछ गंभीर बातें चल रही थी और बस फिर वह हुआ जिसने सब बदल दिया। ऑपरेशन के कुछ घंटों बाद आदि को होश आ जाता है और आदि दिया को मिलने बुलाता है। दिया विमला के साथ अंदर जाती है।
आज तुम ना होती तो मेरा क्या होता जान। Thanks. पर डॉक्टर बता रहे थे कि मुझे यहाँ बाबा लेकर आए थे, वो कहाँ है? जरा बुलाओ उनको, उनको भी thanks कह दूं।
ये सुनकर विमला फबक फबक कर रो पड़ती है। <laughs> देर हो गई आदि, देर हो गई, बहुत देर हो गई तुझे उनका शुक्रिया करने में। <laughs> आखिर आखिर एक बाप ने सचमुच ही अपना पूरा जीवन अपने बेटे पर खर्च कर ही दिया।
ये सब क्या बोल रही हो माँ? मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा।
मैं बताती हूँ, तुमको किडनी नहीं मिलती तो तुम आज बच नहीं पाते। जैसे ही तुम्हारे बाबा को ये बात पता चली, उन्होंने एक बार भी सोचे बिना हाँ बोल दिया, मगर
मगर क्या दिया? मगर क्या? एक किडनी ही दी है ना उन्होंने, तो मुझे ले चलो उनके पास।
इस बार तो दिया के भी आंसू छलक गए थे। उनके पास एक ही किडनी थी आदि, तुम्हें बाहर पढ़ाने के लिए जितना भी भारी भारी पैसा लग रहा था। तुम्हें क्या लगता है आदि, तुम्हारा गरीब बाप कहाँ से लाया होगा पैसे? मजदूरी करके? नहीं, मजदूरी करके तो बस हमारा घर का राशन आ पाता था बेटा, उसमें भी हम एक वक्त भूखा रहकर सोचते कि कि राशन लंबा चलेगा तो कम खर्चा होगा। और फिर तेरे बाबूजी ने अपनी किडनी बेचकर तुझे पढ़ाया और और खुद एक ही किडनी से जिंदा रह गए। और अब अब तो वो चल बसे हैं। देर हो गई आदि, देर हो गई है।
नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। मुझे इतने बड़े गिल्ट में जीकर क्या मिलेगा? इससे अच्छा मुझे मर जाने दिया होता। क्या करूंगा अब मैं जिंदा रहकर? जिसने अपने बाप को जीते जी औलाद का सुख नहीं दिया, जिसने इज्जत नहीं दी, जिसने बाप की गरीबी को निचोड़ निचोड़ कर खुद अमीरी पीता रहा, वो औलाद जीकर क्या करेगी माँ? मुझे माफ कर दो। <laughs>
आदि विमला के सीने से लगता है।
बाबा, काश मैं आपसे माफी मांग पाता। दूध का कर्ज तो हर औलाद चुकाती है, पर आपने तो अपनी नालायक औलाद का न जाने कौन से जन्म का कर्ज चुकाया है। मुझे माफ कर दो। <laughs> कर दिया माफ आदि।
तभी पर्दे के पीछे से देवदत्त निकलकर आदि के सामने आता है और आदि हैरान था। दिया और विमला के चेहरे पर खुशी थी।
बाबा आप आप ठीक है एकदम? हाँ मुन्ने, मैं ठीक हूँ। तुम ठीक तो मैं भी ठीक हूँ। और ये सब कहानी?
कहानी कुछ भी नहीं थी आदि, सब सच था। बाबा ने अपनी किडनी बेची तुम्हारी पढ़ाई के लिए, ये बात सच है, मगर अभी तो तुमको ऐसे ही कोई दिक्कत थी बस, पर ये सब मेरा ही प्लान था। विमला दिया का सिर पुचकार कर आदि के पास आती है। बहुत समझदार है मेरी बहू, उसने ये सब इसलिए किया ताकि तू अपने बाबा की कदर समझ सके। तुमको समझ आना जरूरी था आदि कि अमीर गरीब बाप बेटे कभी हो ही नहीं सकते। बाप हमेशा बाप रहेगा, चाहे वो मजदूर हो या अंबानी। मैंने हमेशा इन दोनों की बेइज्जती इसलिए की ताकि तुम मुझे चांटा मारकर रोक कर बोलो कि दिया माइंड योर लैंग्वेज, ये मेरे मॉम डैड हैं। मगर नहीं, तुमने ऐसा कभी किया ही नहीं। ये देख मैं बहुत दुखी होती थी। वो क्या है ना आदि, मेरे तो मॉम डैड मैंने कभी देखे ही नहीं, लेकिन तुम्हारे होते हुए भी तुमने कभी कदर ही नहीं की। ये देख मुझे दुख हुआ। अब आदि को सारा माजरा समझ आ गया था। वह अपने किए पर बहुत ही शर्मिंदा था। उसने अपने बाबा और माँ के पांव छुए और देवदत्त ने बरसों बाद आज जाकर अपने बेटे को सीने से लगाया।
आज लग रहा है जैसे मुझे मेरा आदि पूरा मिल गया हो।
पूरा परिवार अब एक हो गया था। आदि की भी आंख खुल गई थी। वह घर लौटता है और देवदत्त के असली पुराने घर पहुंचता है।
मुंशी जी, बाबा का जो कुछ भी आपके पास गिरवी रखा है वो सब छोड़ दीजिए। तुम कौन बे? मैं मेरे बाबा देवदत्त की मेहनत का नतीजा हूँ। विदेश से लौटा हुआ उनका बेटा आदि।
ये देख मुंशी की आंखों में चमक आ गई थी। वो मकान के कागज से लेकर माँ के जेवर तक सबका पैसा मुंशी को चुकाकर लौटता है और देवदत्त के हाथ में कागज रखता है और माँ के हाथ में कंगन पहनाता है।
मेरी वजह से जो वक्त आप दोनों ने अकेले खोया वो तो नहीं लौटा सकता, मगर आज के बाद मेरी माँ और बाबा को कभी कोई कष्ट नहीं आने दूंगा, वादा रहा।
मेरा मुन्ना।
देखा विमला, हमारा आदि अब बड़ा हो गया।
और सारा परिवार देवदत्त के उस छोटे से घर में ही खुशी खुशी रहने लगा। विमला और दिया भी बाप बेटे के इस मिलन को देख खुश हो उठी थीं। और इस तरह अब न छत के नीचे गरीब बाप रह रहा था, न अमीर बेटा। बस बाप बेटे खुशी खुशी एक साथ रह रहे थे। और इस तरह इस कहानी की हैप्पी एंडिंग होती है। ऐसी पारिवारिक कहानियों के लिए देखते रहिए kaka tv और जुड़े रहिए। Keep watching. Please do like, share and subscribe.